मैं प्रतिभा चौहान हमारे YouTube channel legal wings में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bihar apo के लिए Bihar apo ke liye 15 डेज़ रिवीजन स्ट्रैटेजी की हम नेक्स्ट 15 डेज़ कैसे करें, क्योंकि 15 डेज़ ही हैं, आज 20 है, 20 से लेकर के आपके पास 3 फरवरी तक या फिर मैक्स टू मैक्स 4 फरवरी तक समय है। उसके बाद तो आपको जाना ही पड़ेगा जो बाहर के कैंडिडेट हैं, तो आपके पास बेसिकली 15 दिन का समय है। अब ये 15 दिन, इसीलिए मैंने कल वो एक वीडियो डाला था, हालांकि वो वीडियो सिविल जज वालों के लिए था, लेकिन जो बात थी, बात वो हर एग्ज़ाम के कैंडिडेट के लिए सूट करती है। 15 दिन पहले बहुत ज़्यादा आप लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नेक्स्ट 15 डेज़ आप अपने आप को कैसे संभाल के कैसे सिस्टमेटिक वे में पढ़ सकते हैं। तो आपको यहाँ पर जो मैं बता रही हूँ वो 3 रिवीजन की स्ट्रैटेजी होगी। 3 रिवीजन आप कर सकते हैं। अगर किसी कैंडिडेट को जैसे अभी पढ़ना शुरू किया था जैन में या मिड दिसंबर में, तो उसकी स्पीड डेफिनेटली स्लो होगी, तो वो 2 रिवीजन तक भी अपना कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा नहीं दें, 10 दिन और 5 दिन का रिवीजन कर सकते हैं। बाकी मैं ये 3 रिवीजन वाले जो कैंडिडेट मुझसे पहले से कनेक्टेड हैं, पढ़ते आ रहे हैं, या जो बच्चों को जैसे पहले से पढ़ा हुआ है, बस थोड़े बहुत एक रिवीजन की ज़रूरत होती है, मोटिवेशन बूस्ट की ज़रूरत होती है, that's it, ठीक है। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना है। वीडियो देख लिया, कंप्लीट कर लिया, इसको नोट कर लो और अभी से लग जाओ। पहला सब्जेक्ट आपको एविडेंस उठाना है, बिकॉज ये छोटा सब्जेक्ट है, छोटा सब्जेक्ट है, 167 सेक्शन है, लेकिन पढ़ने इसमें से 100 ही होते हैं, ठीक है। 100 के अलावा बाकी के काम के भी नहीं है। 100 और उसके साथ MCQ जो अभी तक लगाते आ रहे हो, जो शॉर्ट लिस्ट किए होंगे ना 200-300 MCQ, उन्हीं को प्रैक्टिस करिए। नेक्स्ट उसके बाद आपको क्या करना है, आईपीसी उठानी है। आईपीसी थोड़ा सा बड़ा है इसलिए पैनिक नहीं करना। 3 दिन मैंने देखो आपको आईपीसी के लिए दिए, 3 दिन। आईपीसी पहला पढ़ना है, 100 सेक्शन MCQ लगाने हैं, फिर आपको पढ़ना है और फिर 200 सेक्शन लगाने हैं MCQ साथ में, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे, आपको स्टार्ट कर देना है crpc अगले दिन से। crpc करना है सबसे पहले 200 सेक्शन लगभग लगभग, फिर 150 सेक्शन और फिर लास्ट के 150 सेक्शन, ठीक है। इतने इतने करने हैं। किसी को ज़्यादा स्पीड हो तो 200 सेक्शन पहले दिन और 200 सेक्शन अगले दिन, crpc 2 दिन में ख़त्म। ये एक टेंटेटिव है, नॉर्मल है, रफ है, सभी बच्चों के लिए है, ठीक है। लेकिन किसी की स्पीड अच्छी है, किसी ने बहुत पहले से कोर्स कर रखा है, तो वो 5-5 दिन में भी अपना रिवीजन कर सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन आपको डेली लेकर चलना है। डेली लेकर चलोगे तो 7 डेज़ में आपका कॉन्स्टिट्यूशन बहुत अच्छी तरह से हो जाएगा। एक एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा रोज़ कॉन्स्टिट्यूशन लेकर चलना है। ये आपका फर्स्ट रिवीजन आपका कंप्लीट हो जाएगा अच्छी तरह से 26 जनवरी तक, ठीक है। 20 तारीख से लेकर के 26 तारीख तक आपका 7 डेज़ में पहला रिवीजन बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगा विद MCQ। और आप इन सेक्शन को करने में ज़्यादा समय की भी ज़रूरत नहीं है, 5-5 घंटे भी बैठेंगे ना लेकर के तो बहुत आराम से, बहुत आराम से हो जाएगा। 5 घंटे लॉ को दीजिए, 5 घंटे जीएस को दीजिए और 1 घंटा नाइट में सोने से पहले रिवीजन कीजिए। 11 घंटे, 11 से 12 घंटे इनफ है, अभी भी इनफ है, देख लो।
कोई ज़रूरत नहीं होती है वो अठारह अठारह घंटे के करने की, और ये प्रैक्टिकल में पॉसिबल होता है, मैं ऑफलाइन में करवाती हूँ, मेरे सामने करवाती हूँ बच्चों से, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, सेकंड रिवीजन की ओर मूव ऑन कर जाना है। फर्स्ट रिवीजन में कोई चीज़ मिस हो गई है, ऐसा लगता है कि मुझे मेमोराइज नहीं हो पा रहा था, याद नहीं हो पा रहा, तो ज़्यादा पैनिक मत करना। अभी लास्ट के टाइम पे ये मत सोचो मुझे याद कितना है, टिप्स पे कितना है, बस पढ़ते रहो, आंखों से गो थ्रू करते रहो, अपने मुँह से निकाल दो वो सब चीज़ें, ठीक है। सेकंड रिवीजन में आपको पाँच दिन मिलेंगे, सत्ताईस से लेकर इकतीस तक। पहला है एविडेंस, पूरा एक दिन में करना है, बहुत आराम से हो जाएगा। आईपीसी एक दिन में बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगी, बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि आपने पहले इससे जस्ट दो दिन पहले तीन दिन में आईपीसी करी है, तो शॉर्ट नोट्स जो बनाए होंगे ना, बस वही पढ़ने हैं। नेक्स्ट है crpc, बहुत बढ़िया तरीके से एक दिन में की जा सकती है। कॉन्स्टिट्यूशन के लिए हमने दो दिन दो दिन एग्जैक्ट वैसे नहीं दिए हैं, एक दिन आप कॉन्स्टिट्यूशन करिएगा, रेस्ट डे आप उसके MCQ लगाइए, कुछ प्रॉब्लम होती है या, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या थोड़ा सा पीछे वाला एरिया बच्चों को परेशान कर देता है, है ना। और अगर किसी का कॉन्स्टिट्यूशन एक दिन में हो जाता है तो इकतीस को पूरा रिवाइज कर लो, बहुत बढ़िया चीज़ है ये, है ना। या किसी की crpc छूट गई थी तो वो तीस को कंप्लीट कर ले, बैलेंस कर लो। फिर है थर्ड रिवीजन की हम मूव ऑन करेंगे, स्पीड फास्ट रहेगी, डेफिनेटली सी बात है, हमारे पास समय कम है तो स्पीड फास्ट रहने वाली है। ओके, तो अब क्या करना है आपको, एक फरवरी में तीन घंटे के अंदर एविडेंस करना है, बहुत बढ़िया तरीके से तीन घंटे में हो सकता है, है ना। फिर आईपीसी चार घंटे में करनी है, तीन घंटे पढ़ लिया, थोड़ा सा जीएस, उसके बाद रेस्ट लेना, जीएस लगाना, दो तीन घंटे जीएस पढ़ना, फिर शाम के टाइम पे आप चार घंटे आईपीसी पढ़ना, हो गया आपका सात घंटे का। फिर अगले दिन दो फरवरी को आप चार घंटे crpc पढ़ना, थोड़ा रेस्ट करना और उसी दिन से स्टार्ट कर देना कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन आपका तीन चार घंटे में हो जाएगा और डेली भी कॉन्स्टिट्यूशन आपको थोड़ा थोड़ा करना है। तीन घंटे में कॉन्स्टिट्यूशन, चार सात सात घंटे में एक एक दिन में आपने पूरे दो दो सब्जेक्ट निकाल लिए और तीन दिन में पूरे जितने भी आपने वो फर्रे छोटे छोटे शॉर्ट नोट्स बनाए पूरे एकदम गो थ्रू कर देना। और ये थर्ड रिवीजन में आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक चीज़ याद रखनी है, जो चीज़ आती है सिर्फ वही पढ़नी है। कौन सी चीज़ें पढ़नी है? जो आती हैं वही पढ़नी है। ऐसा कोई कॉन्सेप्ट, ऐसा कोई चैप्टर जो नहीं आता है या कोई चीज़ छूट गई है तो उसको मत पढ़ना, लास्ट के टाइम से अब पढ़ोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। ये है एग्जैक्ट जो चीज़ आती है वही करना है, ठीक है। चार तारीख को कुछ नहीं करना, रिलैक्स करना, थोड़ी शॉपिंग वॉपिंग करिए ना, जो बाहर से जा रहे हो लोग बाग, है ना, अपने आप को कूल रखो, थोड़ा बहुत पढ़ लो। जैसे करंट अफेयर की कोई आपने शॉर्ट नोट्स बनाई हुई है या साइंस की कोई शॉर्ट नोट्स है, जो चीज़ आपको बहुत बढ़िया तरीके से आती है ना सिर्फ वही करो। कम से कम लास्ट में इतना तो कॉन्फिडेंस होगा कि हमें कुछ तो आता है, कुछ तो आता है मुझे, है ना। हर चीज़ में हाथ मारने जाओगे नहीं मिलेगी, निकल जाएगी हाथ से। तो ये थी एक छोटी सी स्ट्रैटेजी। और चार तारीख को और निकल जाना है। रिजर्वेशन अभी तक नहीं करवाया तो करवा लो, पटना मैक्सिमम और मैक्सी पटना के आसपास ही आरा, दरभंगा, ये सब चीज़ें हैं, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कोई भी स्टूडेंट, मैं तो एडवाइस करूँगी कि लास्ट मोमेंट के लिए मत बैठना कि छः को निकल रहे हैं, सात को सुबह पहुँच जाएंगे या छः की नाइट को पहुँच जाएंगे, बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये थी मेरी छोटी सी advice. Thank you so much. आप इसे फॉलो करें और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें। और भी कोई चीज़ आपको लगती है, सजेशन, कमेंट, एडवाइस, कोई भी नीड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you.